नमस्कार दोस्तों, मैं Anil Verma आपका हार्दिक स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel पर। दोस्तों, लगभग हम में से सभी लोग ये जानते हैं कि महाभारत का वो जो महान युद्ध कुरुक्षेत्र में हुआ था वो 18 दिन चला था। उसमें कौरवों की हार हुई थी और पांडवों की विजय हुई थी। लेकिन बहुत कम ऐसे लोग हैं जो ये जानते हैं कि महाभारत का युद्ध खत्म होने के बाद कौन-कौन सी घटनाएं घटती है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उन्हीं घटित होने वाली घटनाओं के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो। महाभारत का युद्ध खत्म होने के बाद गांधारी Dhritarashtra और Vidura सहित रणभूमि की ओर जाती है और गांधारी अपने पुत्रों के क्षत विक्षत शवों को देखकर विलाप करती है कि तभी वहाँ पे भगवान श्री कृष्ण पांडव सहित आते हैं और गांधारी और Dhritarashtra को सांत्वना देते हैं। लेकिन गांधारी क्रोधवश आकर भगवान श्री कृष्ण को शाप दे देती है कि जिस तरह से मेरी आंखों के सामने मेरे पूरे कुल का नाश हुआ है, तुम्हारी आंखों के सामने तुम्हारे कुल का नाश होगा। उसके बाद सभी योद्धाओं के अंतिम संस्कार की तैयारी होती है कि कुंती उसी वक्त युधिष्ठिर को और पांडवों को कर्ण की सच्चाई बता देती है कि कर्ण उनके ही बड़े भाई थे जो कि उन्हें भगवान सूर्य की कृपा से उनकी शादी से पहले हुए थे। उसके बाद युधिष्ठिर दुखी एवं क्रोधित होकर सभी महिलाओं को शाप दे देते हैं कि आज के बाद कोई भी महिला किसी बात को अपने मन में नहीं रख पाएगी। उसके बाद सम्मान सहित सभी योद्धाओं का अंतिम संस्कार किया जाता है और तत्पश्चात युधिष्ठिर का राज तिलक होता है और उसके बाद Dhritarashtra गांधारी भी पांडवों के साथ ही हस्तिनापुर में निवास करते हैं। इस तरह से महाभारत के युद्ध के 15 साल बीतने के बाद एक दिन Dhritarashtra और गांधारी युधिष्ठिर से वन जाने की इजाज़त लेते हैं और उनके साथ-साथ Vidura, Sanjaya और कुंती भी उनके साथ चले जाते हैं। कुंती, Dhritarashtra इत्यादि को वन गए हुए 2 साल बीतने के बाद सभी पांडव नगरवासियों के सहित उनसे मिलने वन की ओर प्रस्थान करते हैं कि तभी एक दिन महर्षि व्यास भी उनसे मिलने वहां पर आते हैं और गांधारी को अभी भी अपने पुत्रों के दुख में देखकर वो उनसे एक वरदान मांगने को कहते हैं और गांधारी व्यास से अपने पुत्रों को एक बार देखने की बात कहती है। उनके ऐसा कहने पर व्यास जी एक निश्चित दिन पर महाभारत के युद्ध में जितने भी योद्धा वीरगति को प्राप्त हुए थे अपने तपोबल से उन्हें एक रात के लिए जीवित करते हैं और सभी नगरवासी अपने पुत्रों, पिता, पति और बेटे से मिलकर खुश होते हैं और सुबह होने पर पांडवों सहित सभी नगरवासी हस्तिनापुर को वापस चले जाते हैं और Dhritarashtra, गांधारी इत्यादि तपस्या में लीन हो जाते हैं। इस तरह से महाभारत के युद्ध को 35 साल हो जाते हैं कि तभी गांधारी का दिया हुआ शाप अपना असर दिखाना शुरू कर देता है और यदुवंशी आपस में लड़ झगड़ कर मरने शुरू हो जाते हैं। यदुवंशियों को इस तरह से मरता कटता देख भगवान श्री कृष्ण और बलराम द्वारका छोड़कर चले जाते हैं और अपने शरीर को त्याग कर अपने लोकों को चले जाते हैं। भगवान श्री कृष्ण के स्वर्गागमन की खबर सुनकर सभी पांडव दुखी एवं व्याकुल हो जाते हैं और अर्जुन श्री कृष्ण जी के कहे अनुसार द्वारका जाकर बचे हुए लोगों को हस्तिनापुर लाने के लिए जाते हैं और रास्ते में कुछ लुटेरे आकर औरतों और धन को ले जाते हैं और अर्जुन उनको नहीं बचा पाते, उनका गांडीव और दिव्यास्त्र काम करना बंद कर देते हैं। उसके बाद अर्जुन लज्जित होकर ऋषि व्यास के पास जाते हैं और जो हुआ उन्हें वो सारा वृतांत सुनाते हैं। ऋषि व्यास कहते हैं कि जैसे ही भगवान श्री कृष्ण इस धरती से वैकुंठ लोक गए, उसी वक्त कलयुग ने इस धरती पर प्रवेश कर लिया है, जिसकी वजह से तुम्हारा गांडीव और शस्त्र काम करना बंद कर गए हैं। अब समय आ गया है कि तुम सभी पांडवों को भी हस्तिनापुर छोड़कर हिमालय की ओर गमन करना चाहिए। तत्पश्चात अर्जुन युधिष्ठिर के पास हस्तिनापुर जाते हैं और जो बातें महर्षि व्यास ने कही है वो उन्हें बताते हैं। उसके पश्चात युधिष्ठिर बालक परीक्षित, जो कि अभिमन्यु के बेटे होते हैं, उन्हें हस्तिनापुर की गद्दी पर बिठाकर पांचों भाई और द्रौपदी हिमालय के लिए प्रस्थान करते हैं और रास्ते में एक एक करके स्वर्ग की ओर प्रस्थान करते हैं। तो दोस्तों, ये कुछ घटनाएं थी जो घटित होती है महाभारत के युद्ध होने के बाद। I hope कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरी वीडियोस लगातार आप तक पहुंचे उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जल्दी ही मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।